Hello friends, welcome back to my YouTube channel Manisha ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे भरवा बैंगन और इसे हम Maharashtrian Style से बनाएंगे। ये आपको बहुत ही पसंद आएंगे। अगर आप एक बार इसे बना के खाएंगे तो आप हर बार ऐसे ही बनाएंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि ऐसे ही हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ये देखिए, यहाँ पर मैंने आधा किलो लंबे वाले बैंगन लिए हैं। इन्हें मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। ये जो लंबे वाले बैंगन होते हैं, इनका छिलका बहुत ही पतला होता है, इसकी वजह से ये बड़ी ही जल्दी पक जाते हैं। अगर आप चाहे तो इसके जगह पर छोटे वाले बैंगन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसके लिए मसाला बना लेते हैं। ये देखिए, गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है। इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच ऑयल डाल दिया है। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ। प्याज को पकने में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है, इसलिए मैंने प्याज को पहले डाल दिया है। अब हम इसे हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे। आप देख सकते हैं दो मिनट बाद हमारा प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक कप ताज़ा नारियल ग्रेट किया हुआ। महाराष्ट्र में ज़्यादा करके ताज़े नारियल का ही इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपके पास ताज़ा नारियल नहीं है तो आप इसकी जगह पर सूखे नारियल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इन दोनों चीज़ों को मिलाकर अच्छे से भून लेंगे। गैस की फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखनी है। मीडियम फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाते हुए हल्का गोल्डन कलर आने तक भून लेंगे। आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसका कलर चेंज होने लगा है। ये देखिए, लगभग तीन से चार मिनट बाद हमारा जो नारियल और प्याज है वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। इसे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। अब हम इसमें बाकी के मसाले ऐड करेंगे। हम इसमें डालेंगे तीन से चार हरी मिर्ची, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक चम्मच सूखा धनिया, एक चम्मच ज़ीरा। इस मसाले को चटपटा बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे सूखे आम की खटाई। इसके मैंने छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह पर आमचूर पाउडर या नींबू के रस का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, हमने इसमें सारे मसाले मिला दिए हैं। अब हम इसे मिक्सी के जार में डाल के इसे पीस कर इसका एक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, हमने इसे अच्छे से पीस लिया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक, एक चम्मच मिक्स मसाला पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और साथ में डाल देंगे दो पिंच हींग। अब हम इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मसाले आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये देखिए, हमने मसालों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अभी आप देख सकते हैं, बैंगन में भरने के लिए हमने मसाला तैयार कर लिया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। ये देखिए, हमने ये जो बैंगन धो के रखे हैं, इसे अब हम चीरा लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम इसका डंठल थोड़ा सा छाट लेंगे और इस तरीके से चाकू की मदद से हम इसमें चीरा लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम चीरा लगा लेंगे और बैंगन को चेक भी कर लेंगे, क्योंकि कई बार बैंगन में कीड़े भी होते हैं। तो इस तरीके से हम सारे बैंगन को चीरा लगाकर चेक कर लेंगे। ये देखिए, मैंने सारे बैंगन में चीरा लगा दिया है। अब हम इसमें मसाला भरेंगे। ये देखिए, हमने मसाला ले लिया है। अब हम इस तरीके से एक बैंगन उठाएंगे और उंगली की मदद से इसे फैलाकर इसमें अच्छे से दबा दबा कर हम मसाला भर देंगे। जितना भी आप इसमें मसाला भर सकते हैं उतना मसाला हम इसमें दबाकर अच्छे से भर देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें सारे बैंगन भर लेने हैं। ये आप देख सकते हैं, मैंने सारे बैंगन में अच्छे से मसाला भर दिया है। अब हम इसे पका लेते हैं। ये देखिए, उसी कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल डाल दिया है। गैस की फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखनी है, तेल को हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है। अब हम इसमें एक एक करके सारे बैंगन डाल देंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं, इसी तरीके से हमें सारे बैंगन इसमें डाल देने हैं। अब हम इन्हें ढककर पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। गैस की फ्लेम हम लो कर देंगे। पाँच मिनट बाद हम इसे ढक्कन हटाकर चेक कर लेंगे। ये देखिए, पाँच मिनट बाद हमने ढक्कन हटा लिया है। अब हम एक एक करके इन सारे बैंगन को पलटी कर देंगे ताकि ये दूसरे साइड से भी अच्छे से पक जाए। ये देखिए, आप देख सकते हैं, मैंने सारे बैंगन को अच्छे से पलटी कर दिया है। बैंगन को पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। अब हम फिर से ढक्कन लगाकर इसे पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। ये देख सकते हैं आप, पाँच मिनट बाद हमारे बैंगन बहुत ही अच्छे तरीके से पक गए हैं। ये देखिए, हमारा जो मसाला बच गया था वो मैंने यहाँ पर ले लिया है और इसमें मैंने थोड़ा सा पानी मिला लिया है। अगर आपके पास भी ये मसाला बच जाता है तो आप इसे फ्रिज में रखकर दोबारा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैं इस मसाले को इसी के ऊपर डाल दूँगी। इसे हम आखिरी में डालेंगे क्योंकि हमारा ये जो मसाला है वो हमने पहले ही अच्छे से भून लिया था, तो इसे पकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। अब हम इसे अच्छे से हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। हमें इसे ज़्यादा तेज़ी से नहीं मिक्स करना है, नहीं तो हमारे जो बैंगन है उसमें से बस मसाला बाहर आ सकता है। तो ये देखिए, मैंने इसे हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर दिया है।
अब हम इसके ऊपर ढक्कन लगाकर इसे दो मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। दो मिनट बाद हम ढक्कन हटा लेंगे। वाव, ये देखिए कितना टेस्टी हमारा baingan masala बनकर तैयार है। इसे देखते ही मुंह में पानी आ गया है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से बैंगन सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसे एक बाउल में सर्व कर लेंगे। ये देखिए कितने आसानी से हमने Maharashtrian Style से भरवा बैंगन बना लिए हैं। आप इसे रोटी, पराठा या चावल की रोटी के साथ भी खा सकते हैं। गार्निशिंग के लिए हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। ये देखिए हमने Maharashtrian Style से भरवा बैंगन बना लिए हैं। ये बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगते हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि ऐसे ही हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.